नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम लोग एक रेसिडेंशियल हाउस के बारे में बात करेंगे, जो कि इसका विड्थ हमने रखा है तीस फीट और लेंथ रखा है फ्रेंड्स पचास फीट, जिसमें कि हमने फोर बी एच का प्लान बनाया है। और फ्रेंड्स, आप लोग इसका एलिवेशन देख सकते हैं, हमने इसका एलिवेशन बहुत ही बढ़िया ढंग से बनाया है। और फ्रेंड्स, आप इस प्लान को विलेज और सिटी दोनों में बना सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और इसमें आप देख सकते हैं जो हमने स्टेयर का डिज़ाइन किया है तो उसको हमने दो साइड से दिया है, एक आपका फ्रंट से है और एक लेफ्ट से है। और इसमें आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, वेंटिलेशन के लिए हमने प्रॉपर विंडो का यूज किया है। और इसमें जो हमने पारापेट में डिज़ाइन किया है फ्रेंड्स रेलिंग में, तो इसमें हमने ब्रिक वर्क और आयरन मटेरियल का यूज किया है। फ्रेंड्स, काफ़ी बढ़िया प्लान है और इस प्लान में आपको बहुत ही बढ़िया स्पेस मिलेगा। तीस बाई पचास का यह प्लान है, आप लोग इसका एलिवेशन देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोग इस टाइप का डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं अपने घर का, तो आप दिए गए नंबर पे बात कर सकते हैं। वहाँ पे फ्रेंड्स जो भी डिज़ाइन होता है टोटल पेड सर्विस होता है, तो अगर आप लोग पेड सर्विस को यूज करना चाहेंगे तभी कॉल करेंगे। और इस प्लान के बारे में हम आपको फुल डिटेल्स जानकारी देंगे, जो कि आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, हम लोग चलते हैं सिटिंग स्पेस में। तो स्टेयर में आप देख सकते हैं दो साइड से हमने स्टेयर को डिज़ाइन किया है। और इसमें आपका दो साइड से भी अगर रोड है तो आप लोग इस टाइप का प्लान बनवा सकते हैं। और इस प्लान में जो हमने सिटिंग स्पेस बनाया है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट में हमने दो पिलर का यूज किया है, जिसमें पिलर का जो स्पैन लेंथ है फ्रेंड्स वो ग्यारह फीट है। और इसमें आप देख सकते हैं सिटिंग स्पेस में आपको बहुत ही बढ़िया स्पेस मिलेगा। अगर आप लोग का कोई भी गेस्ट आते हैं तो यहाँ पे वो बैठ सकते हैं। और सिटिंग एरिया में आपको वेंटिलेशन के लिए भी प्रॉब्लम नहीं होगा फ्रेंड्स। तो आप लोग कमेंट करके भी बता सकते हैं कि यह जो हमने प्लान बनाया आज का वो तीस बाई पचास का, वो आप लोग को कैसा लगा। और इसमें हमने एक फ्रंट में ही बेडरूम का डिज़ाइन किया है फ्रेंड्स, जिससे कि आपका अगर गेस्ट आते हैं तो यहाँ पे भी वो रुक सकते हैं। और इसका जो हमने गेट दिया है बेडरूम नंबर वन का, तो सिटिंग एरिया के तरफ ही दिया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें हमने प्रॉपर विंडो का यूज किया है जिससे कि आपके घर का वेंटिलेशन होता रहे। और इसमें जो हमने बेडरूम का डिज़ाइन किया है फ्रेंड्स, तो टोटल आपका स्टैंडर्ड साइज है। ग्यारह फीट इसका विड्थ रखें और ग्यारह फीट लेंथ है। फिर मेन गेट के ज़रिए फ्रेंड्स चलेंगे हम लोग घर के अंदर, तो आपको मिलेगा लेफ़्ट साइड में एक किचन और राइट साइड में मिलेगा आपको एक बेडरूम। और यहाँ पे आपको बहुत ही बड़ा हॉल मिलेगा फ्रेंड्स। अगर आप लोग मंदिर का भी डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं तो आप हॉल के तरफ ही मंदिर दे सकते हैं। और ये इस घर का किचन है जो कि आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया किचन है और बहुत ही सिंपल ढंग से हमने इसको बनाया है। अगर आप लोग इस टाइप का किचन बनाते हैं फ्रेंड्स तो आपका बहुत ही लो बजट में आपका बन के रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हम लोग चलेंगे सेकेंड बेडरूम में। तो आप सेकेंड बेडरूम में भी देखेंगे फ्रेंड्स आपको बहुत ही बढ़िया स्पेस मिलेगा। वेंटिलेशन के लिए हमने यहाँ पे विंडो का भी यूज किया है। और इसका जो भी हमने विड्थ रखा है फ्रेंड्स बेडरूम नंबर टू का, वो लगभग ग्यारह फीट है और लेंथ भी रखा है ग्यारह फीट। आपका सेम जो हमने बनाया है थ्री बेडरूम, तो थ्री बेडरूम का जो हमने विड्थ रखा है फ्रेंड्स ग्यारह फीट और लेंथ रखा है ग्यारह फीट। तो फ्रेंड्स ये इस घर का हॉल एरिया हो जाएगा जहाँ पे हमने डाइनिंग टेबल लगाया है, सोफ़ा लगाया है और टीवी पैनल भी लगाया है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका डाइनिंग एरिया में भी बहुत ही बढ़िया स्पेस आपको मिलेगा। डाइनिंग स्पेस के लिए हमने सेपरेट किया है और जो आपका टीवी पैनल यूनिट है फ्रेंड्स उसके लिए भी हमने सेपरेट किया है। और हॉल में ही हमने एक बेसिन का डिज़ाइन किया है। फ्रेंड्स अगर आप लोग कभी भी चाहेंगे तो इस प्लान में एक बेडरूम को मास्टर बेडरूम में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये आपका थर्ड नंबर का बेडरूम हो जाएगा फ्रेंड्स। इसको भी हमने विड्थ में ग्यारह फीट और लेंथ में भी ग्यारह फीट रखा है। अगर आप लोग इस टाइप का डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं तो टोटल डिज़ाइनिंग आपके अकॉर्डिंग ही हो जाएगा। फ्रेंड्स हम लोग चलते हैं फोर्थ बेडरूम में। तो आप देखेंगे फोर्थ बेडरूम में भी आपको बहुत ही बढ़िया स्पेस मिलेगा। वेंटिलेशन के लिए हमने इसमें भी विंडो का यूज किया है। अगर आप लोग फोर्थ या सेकेंड बेडरूम को चाहेंगे मास्टर बेडरूम में बनाने के लिए तो बिल्कुल बना सकते हैं। आपका यहाँ पे दो कॉमन टॉयलेट प्लस हमने बाथ दिया है। इस गेट को आप घर के अंदर लगा देंगे तो आपका वो मास्टर बेडरूम हो जाएगा। ये आपका common toilet plus bathroom number one है, जिसमें कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स आपको इसमें भी बहुत ही बढ़िया स्पेस मिलेगा।
और फ्रेंड्स, हम लोग चलते हैं second common toilet plus bathroom में। तो आप देखेंगे फ्रेंड्स, इसमें भी आपको बहुत ही बढ़िया स्पेस मिल रहा है। फ्रेंड्स, आप लोग को इस घर में कहीं से भी वेंटिलेशन या सफोकेशन नहीं होगा, क्योंकि हमने प्रॉपर विंडो का यूज किया है और बहुत ही बढ़िया प्लान है। अगर आप लोग इस टाइप का प्लान बनवाते हैं तो इसमें जो आपका कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आएगा ओनली फॉर स्ट्रक्चर प्लान, वो लगभग पंद्रह लाख से सत्रह लाख के बीच में आएगा। और इसमें फ्रेंड्स, अगर आप लोग को यह वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिएगा। जिनको एलिवेशन का आइडिया नहीं है उनको एलिवेशन का आइडिया मिले और प्लानिंग का भी आइडिया मिले। फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। और इसमें जो हमने रेलिंग में यूज किया है, स्टेयर रेलिंग में, वो ग्लास रेलिंग का यूज किया है। फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।